हेलो स्टूडेंट्स, एक बार फिर से स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल study gyan पे। तो जैसे इससे पहले वाली क्लास में हमने Integral Calculus यानी समाकलन गणित वाली बुक स्टार्ट करी थी, जिसमें हमने first chapter beta and gamma function को स्टार्ट किया था। और फर्स्ट वीडियो में हमने आपको बीटा फंक्शन यानी बीटा फलन और उसकी कुछ प्रॉपर्टीज़ के बारे में बताया था, उसे प्रूफ करके आपको बताया था। अगर आपने वो क्लास नहीं देखी तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। हमने beta and gamma function की सेपरेट PLAYLIST बना रखी है, उसे जाके आप विजिट कर सकते हैं, जिसमें पिछली वीडियो और आने वाले सभी वीडियो आपको उसी PLAYLIST में मिलते जाएंगे। आज हम बात करने वाले Gamma Function की। किस पे? Gamma Function की यानी गामा फलन पे, जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। इसकी हम सबसे पहले इसकी परिभाषा पढ़ेंगे, उसके बाद इसका सूत्र पढ़ेंगे यानी इसका फॉर्मूला, उसके बाद में इसकी जो प्रॉपर्टीज़ होती है, जैसे हमने बीटा फंक्शन की प्रॉपर्टीज़ पढ़ी थी वैसे ही हम यहाँ पर Gamma Function की भी प्रॉपर्टीज़ और उसे किस प्रकार प्रूफ करेंगे वो भी हम आपको बताने वाले हैं। तो आप पेशेंस बना के इस वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखिएगा। जो स्टूडेंट्स इस चैनल पर नए, इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर आपको bscmathematics से रिलेटेड स्टडी मटेरियल प्रोवाइड करवाया जाता है। आइए समझते हैं Gamma Function यानी गामा फलन होता क्या है। जैसे मैंने आपको पिछली क्लास में भी कहा था, beta and gamma function की जरूरत क्यों पड़ी, क्योंकि यहाँ पर जो आपके इंटीग्रेशन रहते हैं यानी जो आपके समाकलन रहते हैं उनको आसानी तरीके से सॉल्व करने के लिए यहाँ पर आपको इनकी ज़रूरत पड़ती है। ठीक है, तो प्रति धनात्मक परिमेय संख्या n के लिए यानी इसकी जो पॉजिटिव वैल्यू होती है आपकी, उसके अनंत समाकल आपके यहाँ पर क्या है, इंटीग्रेशन जीरो टू इनफाइनाइट यानी अनंत ई की पावर माइनस एक्स एस की power n minus one d x gamma फलन आपका यहाँ पर कहलाता है। ये आपकी जो सेक्शन ए में आपकी ये वन मार्क्स में आपके पूछ लिया जाता है कभी कभी कि गामा फलन क्या होता है, तब आपको यहाँ पर लिख देनी है ये वाली डेफिनेशन, इसके ये फॉर्मूला। फॉर्मूला क्या है इसका आपको कि गामा एन, ये आपको इस सिंबल देख लीजिए, गामा एन इस प्रकार से लिखते हैं। ठीक है, तो ये गामा का चिन्ह होता है आपके गामा एन इक्वल टू आपकी इंटीग्रेशन जीरो टू इनफाइनाइट ई की पावर माइनस एक्स एस की power n minus one d x से व्यक्त यहाँ पर करते हैं। ठीक है, ये फॉर्मूला होता है आपके गामा एन का, इसे आप बिल्कुल अच्छी तरह यहाँ पर याद कर लीजिएगा। क्या है आपके integration zero to limit e की पावर माइनस एक्स एच की power n minus one d x. ठीक है, यहाँ पर आप देखिए जहाँ पर भी आपकी जो यहाँ पर एन का मान रहेगा, अगर मान लीजिए यहाँ पर एन का मान आपके दो रहता है तो यहाँ पर भी आपका एन का मान क्या रहेगा, दो रहेगा। ठीक है, और अगर मान लीजिए आपको यहाँ पर एन की जगह एम हो, जरूरी नहीं है यहाँ पर एन ही हो, अगर बाई चांस यहाँ पर आपके एम होता है या और भी कोई फलन होता है तो यहाँ का अगर आपकी गामा एम होता है तो इस कंडीशन में यहाँ पर भी क्या हो जाता है, आपके एम हो जाता है, यानी एम माइनस वन यहाँ पर आपके हो जाता है। ठीक है, I hope आप इतना समझ गए होंगे। उसके बाद एक को चीज़ है कि यहाँ पर ई की पावर माइनस एक्स, यहाँ पर आपके जो चर है वो क्या है आपके एक्स है, अगर ये वाई भी होता तो इसका अवकलन यहाँ पर क्या आ जाता है, डी वाई आ जाता है, और यहाँ पर क्या एक्स है तो ये डी एक्स हो गया। अगर यहाँ पर ए बी या कुछ भी होता तो यहाँ पर भी डी ए या डी बी यहाँ पर आपके हो जाता है। ठीक है, उसके बाद हम बात करते हैं इसकी कुछ प्रॉपर्टीज़ होती है, इसे भी आप बिल्कुल यहाँ पर ध्यान से समझिएगा। उससे पहले आप यहाँ पर देख सकते हैं जैसे कि हमने बीटा फंक्शन यानी बीटा फलन में इससे क्या कहा था हमने यहाँ पर आइलर का प्रथम समाकलन कहा था यानी यूलर फर्स्ट रूल कहा था। और ये आपके क्या होता है, ये आपके, और मैंने आपको कहा था जब हम Gamma Function पढ़ेंगे तो वो आपकी क्या होता है, ये आपके आइलर का द्वितीय नियम है आपके, यानी यूलर सेकेंड आपके रूल है। तो इसे भी यहाँ पर आप क्वेश्चन में लिख लीजिएगा।
कभी कभी वन मार्क्स में आपसे पूछ लेता है, ठीक है। यहाँ पर आप पहली प्रॉपर्टी देख सकते हैं क्या है आपकी gamma n plus one equal to n gamma n, ठीक है। तो इसे हम प्रूफ करने वाले, ठीक है। तो आप इसे बिल्कुल यहाँ पर ध्यान से समझिएगा। सबसे पहले तो हमारा जो गामा एन का फॉर्मूला है, जैसे कि अभी हमने आपको बताया, जो इसके उपयोग से हम इस प्रूफ करने वाले इस प्रॉपर्टीज़ को कि gamma n equal to integration zero to infinite e की पावर माइनस एक्स एस की power n minus one d x, ठीक है। अब हमें यहाँ पर क्या चाहिए, गामा एन की जगह गामा एन प्लस वन चाहिए, तभी तो हम ये प्रॉपर्टीज़ प्रूफ कर पाएंगे। इसलिए हम क्या करते हैं, यहाँ पर एन की जगह एन प्लस वन रख देते हैं, ठीक है। जैसे हम एन प्लस वन रखेंगे, यहाँ पर देखिए आप, जैसे हम यहाँ पर एन प्लस वन रखते हैं तो यहाँ पर भी एन की जगह क्या हो जाता है आपके एन प्लस वन। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर एक्स की जगह एन की जगह क्या हो चुका है एन प्लस वन और ये माइनस वन तो आपके था ही डी एक्स, ठीक है। अब क्या होगा यहाँ पर आपके, यहाँ पर ये वन से ये वन आपके कट जाएगा कि ये प्लस में और ये आपके माइनस में है। उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर आ चुका है ई की पावर माइनस एक्स और यहाँ पर जैसे वन से वन कट गया तो एक्स की पावर एन आ जाता है यहाँ पर डी एक्स, ठीक है। उसके बाद हमें इसका इंटीग्रेशन यानी इसका समाकलन करना है। वो कैसे करेंगे, हम इसे आईलेट से सॉल्व करेंगे या अगर हम कहें तो इसे खंडशः समाकलन से, ठीक है। आपने ट्वेल्थ में पढ़ रखा उसमें क्या होता है कि आईलेट में आपके जो भी आपके आगे आ रहा है उसे हम फर्स्ट या सेकंड मान लेते हैं। यहाँ पर आप एक्स देखेंगे तो ये आपके क्या आता है, आगे पहले आता है, तो इसलिए सबसे पहले हम इसे फर्स्ट मान लेते हैं। और आईलेट में आपके क्या जो लास्ट में ई आता है यानी एक्सपोनेंशियल, तो उसमें आपके ये क्या हो जाता है आपके लास्ट में, इसलिए हम इसे सेकंड कर लेते हैं, ठीक है। उसका सब आप सब जानते हैं फॉर्मूला क्या होता है। सबसे पहले हमें जो फर्स्ट रहता है उसको हमें वैसा का वैसा छोड़ना होता है, जो हमारा सेकंड है उसका हमें क्या करना होता है, उसका इंटीग्रेशन यानी उसका समाकलन हमें कर देना होता है, ठीक है। उसके बाद माइनस के बाद आपके क्या आता है, उसके बाद इंटीग्रेशन आता है आपके, जो भी आपकी लिमिट रहती है। उसके बाद में जो आपके फर्स्ट रहता है उसका हम क्या कर देते हैं, डिफरेंशियल कर देते हैं एक्स के सापेक्ष, ठीक है। यहाँ पर इसका हम डिफरेंशियल कर देंगे। उसके बाद में जो आपके सेकंड रहता है उसका हम क्या करते हैं, इंटीग्रेशन कर देते हैं उसी लिमिट पे, ठीक है। तो आपको ये सब आपने ट्वेल्थ में पढ़ रखा होगा, बिल्कुल बेसिक चीज़ है और ये आपकी बीटा एंड gamma function में बहुत ज़्यादा काम में आने वाली है, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे पहले हम क्या करते हैं, फर्स्ट को यहाँ पर छोड़ते हैं एक्स की पावर एन को, उसके बाद यहाँ पर सेकंड है इसका इंटीग्रेशन कर देते हैं यानी इसका समाकलन कर देते हैं। समाकलन कैसे होगा, ई की पावर माइनस एक्स और आपके जो यहाँ पर साथ में क्या है इसके माइनस है यहाँ पर, तो ये आपके अपॉन में आ जाता है क्योंकि समाकलन में अपॉन में आता है, आप सबको पता है डिफरेंशियल में आपके इंटू होता है जो भी आपके साथ रहता है, और समाकलन यानी इंटीग्रेशन में आपके अपॉन में आता है, ठीक है। और इसका हमने इंटीग्रेशन कर दिया। अब इसके ऊपर लिमिट क्या है आपकी जीरो टू आपकी इनफाइनाइट, ठीक है। तो हम यहाँ पर रख देते हैं। उसके बाद में माइनस, उसके बाद आपके आता है यहाँ पर जीरो टू इनफाइनाइट लिमिट। उसके बाद है हमारा जो फर्स्ट रहता है उसका हमें क्या करना होता है, अवकलन करना होता है। इसका अवकलन कैसे करेंगे, आपके यहाँ पर एन आगे आएगा, सबसे पहले अवकलन में एन आगे आ जाता है और एक्स की पावर एन माइनस वन, इसमें से माइनस वन हो जाता है। उसके बाद में जो आपका सेकंड रहता है उसका भी हम क्या कर देते हैं, एक बार इंटीग्रेशन कर देते हैं। उसका इंटीग्रेशन करेंगे तो क्या आता है, ई की पावर माइनस एक्स अपॉन में माइनस वन, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर इसके साथ में आपके माइनस है इसलिए अपॉन में यहाँ पर आ चुका है, जैसा हमने यहाँ पर करा था, फिर आपके डी एक्स, ठीक है। उसके बाद क्या करते हैं, हम इसे आगे और सॉल्व करते हैं। उससे पहले यहाँ पर आप देखते हैं यहाँ पर हम इसे लिमिट को रख देते हैं, क्योंकि हमने इसका पूरे का इंटीग्रेशन कर चुके हैं, तो यहाँ पर इसे लिमिट को रख देते हैं। जैसे आप लिमिट यहाँ पर रखते हैं, यहाँ पर एक्स की अगर जैसे ही आप लिमिट रखेंगे ई की पावर आपके माइनस एक्स हो जाएगा, और आप सब जानते हैं ई की पावर माइनस एक्स क्या होता है, आपके जीरो होता है, ठीक है। तो जैसे आपने इनफाइनाइट रखा यानी अनंत रखा तो ये पूरा मान क्या हो जाता है, आपके जीरो हो जाता है। उसके बाद माइनस, ठीक है, यहाँ पर माइनस आपके फॉर्मूले में रहता है, माइनस आता है। उसके बाद आपको जीरो रखना है, तो यहाँ पर आप जैसे जीरो रखेंगे ई की पावर जीरो तो वो तो आपके वन होता है, लेकिन अगर इस जीरो को आपको यहाँ पर एक्स की जगह भी रखना होगा तो यहाँ पर जैसे जीरो आएगा तो ये तो पूरा आपके जीरो हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर भी आपके क्या आ जाता है, जीरो आ जाता है। उसके बाद यहाँ पर अपॉन में क्या है, आपके माइनस है, ठीक है, तो ये माइनस और यहाँ पर ये माइनस आ जाएगा और ये प्लस हो जाएगा आपके, ठीक है। और ये एन आपके बाहर आ चुका है क्योंकि ये तो क्या है, कांस्टेंट यानी अचर है, ये बाहर आ जाता है। अब हमें इस किस क्या बचता है आपके एक्स की पावर एन माइनस वन और ई की पावर माइनस एक्स, जैसे कि यहाँ पर आप देखते हैं इसका इंटीग्रेशन है जीरो टू इनफाइनाइट पे, ठीक है, डी एक्स। उसके बाद आप यहाँ पर देखेंगे ये पूरा क्या था आपके, जब भी हमने आपको एक फॉर्मूला बताया था गामा एन का, वही तो है आपके ये समीकरण फर्स्ट में जाके देखिए आप एक बार समीकरण फर्स्ट में यहाँ पर आप देख सकते हैं यही तो गामा एन का फॉर्मूला है आपके ये पूरा, ठीक है। तो हम इस पूरे की जगह क्या लिख सकते हैं, गामा एन लिख सकते हैं समीकरण नंबर फर्स्ट से, ठीक है। तो यहाँ पर आपके क्या आ जाता है गामा एन प्लस वन, क्योंकि हम इस पर निकाल रहे थे इक्वल टू, ये तो आपके पूरा जीरो हो चुका है, यहाँ पर एन आपके बाहर जिसे आप लाए थे वो वाला एन है, ठीक है। और यहाँ पर इस पूरे की जगह क्या लिख चुके हैं हम, गामा एन यहाँ पर हमने लिख दिया। और यही तो चीज़ हमें प्रूफ करनी थी, अभी आपने देखा था हमें यही प्रॉपर्टीज प्रूफ करनी थी, gamma n plus one equal to n gamma n, जो कि हमारा बिल्कुल आसान तरीके से यहाँ पर प्रूफ हो चुका है, ठीक है, जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है, कई बार यूनिवर्सिटी एग्जामों में आपकी ये पूछ ली जाती है। अब इसका मतलब क्या है यहाँ पर आपके कि gamma n plus one equal to n gamma n, ठीक है। तो इसे हम कुछ एग्जाम्पल के थ्रू आपको समझाते हैं, यहाँ पर एन की वैल्यू रखने से आपको किस प्रकार यहाँ पर ये चीज़ बनती है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अगर यहाँ पर हम गामा फाइव का मान निकाले, ठीक है, तो गामा फाइव का मान कैसे निकलेगा, सबसे पहले हमें इस रूप में चेंज करना है एन प्लस वन। तो हम क्या करते हैं, फाइव को हम फोर प्लस वन लिख सकते हैं, ठीक है, फाइव को फोर प्लस वन लिख देते हैं जिससे वो दोबारा फाइव बनता है, ठीक है। तो यहाँ पर इस रूप में आ चुका है, यानी यहाँ पर एन की वैल्यू क्या है आपके फोर है, ठीक है। जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं एन की वैल्यू क्या है हमारे फोर है। अब मैंने कहा था कि अगर गामा एन प्लस वन हो तो यहाँ पर क्या हो जाता है एन गामा एन, यहाँ पर एन की वैल्यू है तो यहाँ पर एन गामा एन हो जाता है, और यहाँ पर एन की वैल्यू क्या है आपके फोर है, तो इसे हम इस प्रकार लिख सकते हैं फोर गामा फोर, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं इस प्रॉपर्टीज़ के जरिए हम क्या लिख सकते हैं four plus gamma four plus one को हम फोर गामा फोर यहाँ पर लिख सकते हैं। और ऐसे बात करें हमें अगर हमें गामा सेवन का निकालना हो तो गामा सेवन का भी कैसे होगा, हम इस रूप में चेंज कर देते हैं गामा सिक्स प्लस वन, ठीक है। तो यहाँ पर हमारे एन की वैल्यू निकल के आ जाती है सिक्स, और यहाँ पर जैसे आ जाती है तो इस फॉर्मूले के जरिए क्या है आपके एन गामा एन की मदद से ये आपके सिक्स गामा सिक्स यहाँ पर आपके हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो हमारी नेक्स्ट प्रॉपर्टीज है वो है gamma n plus one equal to n factorial, ठीक है। इससे पहले वाली हमने प्रॉपर्टीज क्या पढ़ी थी, gamma n plus one equal to n gamma n, ठीक है। तो यहाँ पर हम इसे प्रूफ करने वाले हैं कि एन फैक्टोरियल हो जाएगा ये आपके, वहाँ पर इसका क्या होता है एन गामा एन का, और यहाँ पर क्या होगा आपके एन फैक्टोरियल। तो हम यहाँ पर कह सकते हैं कि तीनों ही आपके एक दूसरे के क्या होंगे, बराबर होंगे। वो कैसे, हम यहाँ पर अभी प्रूफ करके आपको दिखाने वाले हैं। सबसे पहले तो हमारे जो गामा एन का फॉर्मूला क्या होता है आपके integration zero to infinite e की पावर माइनस एक्स एस की power n minus one d x, ठीक है। तो यहाँ पर हमें इसे प्रूफ करने के लिए यहाँ पर क्या कुछ वैल्यू रखनी होगी। अगर मान लेते हैं हम यहाँ पर एन की जगह क्या रख देते हैं, वन रख देते हैं। जैसे हम एन की जगह यहाँ पर वन रखते हैं, गामा वन इक्वल टू आपकी क्या होता है integration zero to infinite e की पावर माइनस एक्स, यहाँ पर एन की जगह हमने वन रख दिया, वन माइनस वन हो जाता है आपकी डी एक्स, ठीक है। यहाँ पर क्या होगा, एक्स वन माइनस वन क्या हो जाएगा आपकी जीरो हो जाएगा, यानी एक्स की पावर क्या आ जाती है आपकी जीरो। और आप सब जानते हैं किसी भी फंक्शन में आपके अगर उसके ऊपर पावर जीरो तो वो पूरा क्या हो जाता है वन, यानी एक्स की पावर जीरो क्या हो जाता है आपका पूरा वन हो जाता है, ठीक है। और यहाँ पर क्या बचता है आपकी ई की power minus x d x यहाँ पर आपके बचता है। अब हम इसका क्या कर देते हैं, समाकलन कर देते हैं। हम इसका समाकलन कैसे होगा, इसका ई की पावर माइनस एक्स अपॉन में माइनस वन आता है। इससे पहले वाले में भी हमने आपको बताया था इसका समाकलन किस प्रकार होता है, ई की पावर माइनस एक्स इसके ऊपर साथ में माइनस है, ठीक है। तो इसके अपॉन में क्या आ जाता है आपके माइनस वन आ जाता है, और वो माइनस वन हम यहाँ पर आगे लिख देते हैं, ठीक है। जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं माइनस ई की पावर माइनस एक्स। उसके बाद हमें यहाँ पर लिमिट भी रखनी होती है। लिमिट क्या है हमारी, इनफाइनाइट है, यहाँ पर अनंत है, और यहाँ पर क्या है जीरो है, ठीक है। यहाँ पर हम इसके मानों में रख देते हैं, एक्स की जगह भी हम यहाँ पर इनफाइनाइट रख देते हैं और एक्स की जगह हम यहाँ पर जीरो रख देते हैं, ठीक है। वो कैसे यहाँ पर आपके आते हैं माइनस ई की पावर माइनस इनफाइनाइट यहाँ पर हो जाता है, जैसे हमने इनफाइनाइट रखा उसके बाद आपके फॉर्मूले में आता है माइनस, ठीक है, माइनस, और यहाँ पर पहले से आगे क्या लग रखा है माइनस, तो माइनस माइनस क्या हो जाता है आपके प्लस हो जाता है। फिर हमें यहाँ पर जीरो रखना होगा, ई की पावर आपके यहाँ पर जीरो आ जाता है। और आप सब जानते हैं कि ई की पावर इनफाइनाइट क्या होता है आपके, ई की पावर माइनस इनफाइनाइट होता है आपके जीरो होता है, और ई की पावर जीरो क्या होता है आपके वन होता है, ठीक है। तो यहाँ पर हमारी जो गामा वन की वैल्यू क्या निकल के आती है आपके यहाँ पर वन वैल्यू यहाँ पर आपके निकल के आती है। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर गामा वन की वैल्यू हमारी वन निकल के आई, ठीक है। तो हम यहाँ पर गामा टू की निकालते हैं, गामा वन की तो हमने निकाल ली, अब हम किसकी निकालेंगे, गामा टू की निकालते हैं। तो गामा टू की जो हम इसे गामा टू को हमें गामा वन प्लस वन लिख सकते हैं ना, ठीक है। तो वन प्लस वन आपके दोबारा टू ही हो जाता है, इसलिए हम गामा टू को क्या लिख देते हैं, गामा वन प्लस वन लिख देते हैं। इससे वाली पहली वाली प्रॉपर्टीज़ हमने पढ़ाई थी। अगर इस प्रकार की कंडीशन बन जाती है तो ये क्या है आपके एन की वैल्यू, एन की वैल्यू क्या है यहाँ पर हमारी वन है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या आ जाता है एन गामा एन, हमारे यहाँ पर एन की वैल्यू वन है तो हम इसे किस प्रकार लिख सकते हैं, पहली प्रॉपर्टीज़ के जरिए वन गामा वन लिख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पर आपकी गामा वन, तो गामा वन की वैल्यू कैसे निकाले, तो अभी थोड़ी देर पहले हमने आपको निकाली थी गामा वन की वैल्यू हमारी क्या निकल के आई थी, वन आई थी, ठीक है। तो हम इस गामा वन की जगह वन रख देते हैं, वन इंटू वन आपके वन ही हो जाता है, और इस वन को हम वन फैक्टोरियल लिख सकते हैं ना, बिल्कुल लिख सकते हैं कि वन का फैक्टोरियल क्या रहता है, वन ही रहता है। टू फैक्टोरियल क्या होता है आपके, टू होता है। थ्री का फैक्टोरियल क्या होता है आपके, सिक्स होता है। फोर का फैक्टोरियल क्या होता है आपके, ट्वेंटी फोर होता है। फाइव का फैक्टोरियल क्या रहता है आपके, वन ट्वेंटी होता है, ठीक है। आप सबको इतना तो अच्छी तरह से याद होगा, ठीक है। उसके बाद हमें यहाँ पर गामा थ्री का निकाल के देखते हैं। तो गामा थ्री को भी हम गामा टू प्लस वन लिख सकते हैं, दोबारा आपकी ये थ्री बन जाता है, जिससे हमारी एन की वैल्यू क्या आ जाती है, टू आ जाती है। और इसे हम किस प्रकार लिख सकते हैं, टू गामा टू हम लिख सकते हैं पहली प्रॉपर्टीज़ के जरिए, ठीक है। उसके बाद है यहाँ पर गामा टू की वैल्यू किस कहाँ से रखें, तो अभी हम आपने थोड़ी देर पहले यहाँ पर गामा टू की वैल्यू क्या निकाली, वन निकाली है। तो हम यहाँ पर गामा टू की जगह क्या रख देते हैं, वन रख देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा टू वन से इंटू होकर आपके दोबारा टू बन जाता है। इस टू को हम टू फैक्टोरियल लिख सकते हैं। क्यों लिख सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर टू का फैक्टोरियल आपके दोबारा ही टू रहता है, ठीक है। उसके बाद है यहाँ पर हमारे गामा फोर, हमने यहाँ पर गामा टू की भी निकाली, गामा थ्री की, अब हम गामा फोर की निकाल के देखते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर गामा फोर की जैसे निकालेंगे, इस गामा फोर को हम गामा थ्री प्लस वन लिख सकते हैं, दोबारा आपके गामा फोर ही बन जाता है, ठीक है। और यहाँ पर एन की वैल्यू क्या आ जाती है आपकी, थ्री आ जाती है। तो जब भी, भी आपकी एन की वैल्यू आ जाए तो वो क्या होता है आपके एन गामा एन, ठीक है। तो यहाँ पर एन की वैल्यू थ्री आ जाती है, तो हम इसे थ्री गामा थ्री यहाँ पर लिख देते हैं। उसके बाद है यहाँ पर गामा थ्री की वैल्यू, तो आपने अभी थोड़ी देर पहले ही गामा थ्री की वैल्यू क्या निकाली थी आपने, टू यहाँ पर निकाली थी। तो हम इस गामा थ्री की जगह क्या रख देते हैं, टू रख देते। थ्री इंटू टू आपकी क्या हो जाता है, सिक्स हो जाता है। और आप सब जानते हैं सिक्स किसका होता है, यहाँ पर यहाँ पर सिक्स आपके थ्री का फैक्टोरियल होता है, यानी थ्री फैक्टोरियल आपके क्या होता है, सिक्स होता है। आप सब फैक्टोरियल तो अच्छी तरह से जानते ही होंगे कि जब भी आपका अगर वन का फैक्टोरियल आपके क्या होगा, वन होगा, टू का फैक्टोरियल क्या होगा आपके, टू होगा। इसका मतलब रहता है जो भी आपके आगे रहता है उसके पहले वाले अंक से आपको इंटू करना होता है, ठीक है। तो यहाँ पर वन का तो वन ही होएगा, टू से पहले आपके क्या आता है, वन आता है, तो टू इंटू वन आपके क्या हो जाता है, दोबारा टू हो जाता है। थ्री का फैक्टोरियल आपके क्या रहता है, यहाँ पर आप देखिए थ्री से पहले आपके क्या आता है, एक तो थ्री पहले लिखिए, फिर थ्री से पहले आपके क्या आता है, टू आता है, उससे पहले आपके क्या आता है, वन आता है। इन तीनों को मल्टीप्लाई कीजिए आपका सिक्स आ जाता है, ठीक है। फोर का फैक्टोरियल कैसे रहता है आपका, पहले फोर, इससे पहले आपके थ्री, उससे पहले आपके टू, उससे पहले आपके वन, ठीक है। तो ये आपके क्या हो जाता है, ट्वेंटी फोर हो जाता है। उससे हम बात करें फाइव के फैक्टोरियल, तो सबसे पहले फाइव, उससे पहले आपके चार, उससे पहले आपके थ्री, ठीक है, फिर टू, फिर वन, और आप सब इनसे इंटू कीजिए वन ट्वेंटी यहाँ पर आपके आ जाता है। इस प्रकार आगे फैक्टोरियल निकलते रहते होंगे, ठीक है। एक बार मैंने आपको यहाँ पर रिवाइज करा दिया अगर कोई स्टूडेंट्स यहाँ पर भूल गए हो तो, ठीक है। तो यहाँ पर आपने इस पूरी चीज़ से यहाँ पर क्या देखा, जैसे हमने गामा वन निकाला, gamma two, gamma three, gamma four, तो इससे हमारे ये निकल के आता है जब भी आपके गामा एन प्लस वन रहेगा, यानी यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर गामा थ्री प्लस वन था, यहाँ पर गामा टू प्लस वन था, ठीक है। तो उस कंडीशन में हमारे क्या निकल के आता है, एन फैक्टोरियल निकल के आता है। वो कैसे, यहाँ पर आप देखिए, यहाँ पर अगर आपने गामा थ्री प्लस वन निकाला था तो यहाँ पर एन की वैल्यू क्या थी आपकी थ्री, उस कंडीशन में आपका क्या बना थ्री फैक्टोरियल, यानी जो एन की वैल्यू थी उसका क्या बना फैक्टोरियल बना। उस प्रकार यहाँ पर एन की वैल्यू क्या थी आपकी टू, तो दोबारा टू का फैक्टोरियल बना। यहाँ पर एन की वैल्यू क्या थी आपकी वन थी, तो यहाँ पर वन का फैक्टोरियल बना। अगर आप गामा फाइव का निकालेंगे तो क्या हो जाता है आपका गामा फोर प्लस वन हो जाता है, ठीक है। उसे भी आप सोल्व करके देख लीजिएगा आपका क्या निकल के आएगा, आपके वहाँ पर फोर फैक्टोरियल आपके वहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं यहाँ पर आपकी गामा एन प्लस वन क्या होता है, आपके एन फैक्टोरियल होता है। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं जो यहाँ पर आपकी एन की वैल्यू रहती है वही आपके यहाँ पर निकल के आ जाती है। उसके साथ आप यहाँ पर एक और चीज़ देख सकते हैं कि यहाँ पर दो सेकंड में आप अच्छी तरह से निकाल पाएंगे कि अगर आपकी यहाँ पर गामा फोर है तो उससे एक कम क्या है आपके थ्री, तो थ्री का फैक्टोरियल आ जाता है, ठीक है। यहाँ पर आप इसे भी देख सकते हैं, अगर आपको कभी गामा थ्री एक साथ निकालना हो कि गामा थ्री की वैल्यू क्या है, तो आप इससे एक कम एक कम पद कीजिए, दो हो जाता है, ठीक है, और यहाँ पर दो का फैक्टोरियल आपके आ जाता है, ठीक है। तो ये ट्रिक होती है आपके। अगर आपको गामा फाइव का निकालना हो तो क्या आ जाता है आपके फोर फैक्टोरियल आ जाता है, गामा सिक्स का निकालना हो तो फाइव फैक्टोरियल आ जाता है। यानी जो भी आपके गामा में वैल्यू रहती है उससे एक कम पद का आपका क्या है फैक्टोरियल आ जाता है। और चाहे तो आप इसे इस प्रकार भी लिख सकते हैं, अगर आपको गामा फोर का निकालना हो तो गामा थ्री प्लस वन और यहाँ पर एन की वैल्यू आ जाती है उसका फैक्टोरियल, या आप इससे एक कम पद कर दीजिए उसका फैक्टोरियल यहाँ पर आपके आ जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर इससे हमारी ये सेकंड प्रॉपर्टीज़ क्या प्रूफ हो चुकी है, gamma n plus one equal to n factorial यहाँ पर हमारे आ चुकी है। और इससे पहले भी वाली प्रॉपर्टीज में हमने क्या प्रूफ करा था, गामा एन प्लस वन को n n gamma n proof करके दिखाया था पहली वाली प्रॉपर्टीज में, इस वाली में हमने प्रूफ करके दिखाया gamma n plus one equal to क्या होता है एन फैक्टोरियल। तो हम कह सकते हैं ये तीनों एक दूसरे की आपकी क्या होती है इक्वल, जैसा कि मैंने आपको शुरुआत में कहा था ये तीनों एक दूसरे की क्या हो जाती है इक्वल हो जाती है, यानी बराबर हो जाती है। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं, चाहे तो आप इससे ये वैल्यू भी डायरेक्ट निकाल सकते हैं या इससे भी ये वैल्यू आप यहाँ पर डायरेक्ट निकाल सकते हैं। I hope आपको यहाँ पर दोनों प्रॉपर्टीज अच्छी तरह से यहाँ पर समझ में आ चुकी होगी। अब बात करते हैं हम यहाँ पर नेक्स्ट प्रॉपर्टीज़ की, इसे आप बिल्कुल यहाँ पर ध्यान से समझिएगा, कई बार यूनिवर्सिटी एग्जाम में आपकी ये पूछी गई प्रॉपर्टीज़ है। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे यहाँ पर थर्ड प्रॉपर्टीज़ है मानक समाकल, इसका नाम होता है इस प्रॉपर्टीज़ का यानी स्टैंडर्ड इंटीग्रल। यहाँ पर आप इसे बिल्कुल यहाँ पर ध्यान से समझिएगा, इसे आप इंपॉर्टेंट लगा लीजिए, कई बार पूछी गई प्रॉपर्टीज़ है ये आपकी कि आपकी इंटीग्रेशन हो अगर आपकी जीरो टू इन्फाइनाइट एस की power n minus one e की power minus a x d x equal to gamma n upon में ए की पावर एन, ठीक है। यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर भी वही है, अगर यहाँ पर आपकी जो यहाँ पर एन रहता है तो यहाँ पर भी एन रहता है और ए के ऊपर भी क्या रहता है आपके एन रहता है। अगर यहाँ पर एम हो जाता है तो यहाँ पर भी आपके एम हो जाता है और यहाँ पर ए की पावर भी आपकी क्या हो जाती है एम हो जाती है, ठीक है। उसके साथ में समझने वाली ये चीज़ है कि यहाँ पर आपकी ई की पावर माइनस ए एक्स है, ठीक है। यहाँ पर आप कि अगर कोई दूसरा फंक्शन यहाँ पर दे देता है तो वो भी यहाँ पर आपके हो जाता है। अगर यहाँ पर बी रहता है तो यहाँ पर भी आपके क्या आ जाता है बी हो जाता है, ठीक है। क्योंकि यहाँ पर हम आपकी जो नेक्स्ट क्लास में आपको बीटा एंड गामा फंक्शंस में रिलेशन का फॉर्मूला पढ़ाने वाले जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, उसमें आपका इसका यूज़ होने वाला है। उसमें ऐसी ही कंडीशन आपकी बनी कि वहाँ पर एक्स की जगह कुछ और मान होगा आपके, तो वहाँ पर वो डी एक्स में भी आपके उसका अवकलन वही हो जाता है आपके, ठीक है। वहाँ पर एन की वैल्यू कुछ और रहती है आपके, तो यहाँ पर गामा एन की वैल्यू भी आपकी कुछ और यहाँ पर आ जाती है, ठीक है। इसलिए हमने आपको इस तरीके से अच्छी तरह से समझा दिया है। अब बात करते हैं हम इस प्रॉपर्टीज़ को प्रूफ करने वाले वो किस प्रकार से जो हमारे गामा एन का फॉर्मूला होता है, जैसे मैंने आपको शुरुआत में बताया था, जो कि क्या था, इंटीग्रेशन जीरो टू इन्फाइनाइट ई की पावर माइनस एक्स एस की power n minus one d x, ठीक है। तो अब हम इसके जरिए यहाँ पर प्रूफ करने वाले इस प्रॉपर्टीज़ को। यहाँ पर हम एक्स की जगह क्या मान लेते हैं, ए वाई मान लेते हैं, ठीक है। और यहाँ पर एस का जैसे डिफरेंशियल करते हैं डी एक्स हो जाता है, यहाँ पर एक कांस्टेंट यानी अचर है ये वैसा का वैसा रहता है, और वाई का क्या हो जाता है आपके डी वाई यहाँ पर हो जाता है, ठीक है। उसके बाद हमें यहाँ पर लिमिट में भी मान रखना होगा, इसलिए हम क्या करेंगे, यहाँ लिमिट चेंज हो जाती है, जैसे भी हम कोई चीज़ मानते हैं तो हमारे यहाँ पर अब लिमिट क्या हो जाती है आपकी चेंज हो जाती है। यहाँ पर एस की जगह जैसे हम यहाँ पर जीरो रखते हैं तो यहाँ पर वाई भी आपका क्या हो जाता है, जीरो हो जाता है। अगर हम एक्स की जगह इन्फाइनाइट यानी अनंत रखते हैं तो भी आपके वाई की वैल्यू क्या हो जाती है, इन्फाइनाइट, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो यानी इसका मतलब है आपकी जो लिमिट है वो चेंज आपकी यहाँ पर नहीं होती है। Gamma n equal to zero to यहाँ पर इन्फाइनाइट यहाँ पर आपकी लिमिट आ जाती है ई की पावर माइनस ए वाई, ठीक है। यहाँ पर एक्स की जगह क्या रखा था हमने, ए वाई रखा था, तो यहाँ पर क्या आ जाता है आपके एक्स की जगह ए वाई आ जाता है, ई की पावर माइनस ए वाई। यहाँ पर एक्स की जगह भी हम यहाँ पर ए वाई रख देते हैं, ए वाई की पावर एन माइनस वन, उसके बाद में यहाँ पर डी एक्स, ठीक है। डी एक्स की वैल्यू क्या निकाली, जैसे हमने इसका डिफरेंशियल करा था, इसका क्या निकल के आया था आपका ए डी वाई, ठीक है। तो हम यहाँ पर डी एक्स की जगह क्या रख देते हैं, ए डी वाई यहाँ पर हम रख देते हैं। उसके बाद आप इसे यहाँ पर आगे सॉल्व करते थे, यहाँ पर इन दोनों की सेपरेट आपको जो घात यहाँ पर रखनी होगी, एक ही घात आपकी क्या है एन माइनस वन, यहाँ पर आप देख सकते हैं इसकी पावर क्या है एन माइनस वन। उसके बाद में यहाँ पर वाई की पावर भी क्या आपके एन माइनस वन, ठीक है। तो हमने इसे सेपरेट यहाँ पर लिख दिया है वाई की पावर एन माइनस वन, यहाँ पर जो आपकी ए इसके साथ वो यहाँ पर हमने लिख चुके हैं, ठीक है, डी वाई, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पर आपकी ए की पावर क्या है वन है, यहाँ पर इसकी पावर क्या है एन माइनस वन, तो यहाँ पर आपकी दोनों के आधार से में तो इनकी घातें जुड़ जाती है, क्या हो जाता है n minus one plus one हो जाता है, ठीक है। इसकी पावर क्या है वन है तो माइनस वन और आपकी प्लस वन क्या हो जाता है एक दूसरे से यहाँ पर कट जाते हैं, और ए की पावर क्या बचती है आपके ए की पावर एन बचती है। और आप सब जानते हैं पूरा क्या आपके कांस्टेंट यानी अचर है, तो इसको हम यहाँ पर बाहर ले आते हैं ए की पावर एन को, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हो हमारी जो लिमिट क्या रहती है जीरो टू इन्फाइनाइट, और यहाँ पर अंदर क्या बचता है ई की पावर माइनस ए वाई बचता है, और आपके साथ में यहाँ पर वाई की पावर एन माइनस वन यहाँ पर बचता है डी वाई, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पर आपके यहाँ पर ए की पावर एन था जो हम बाहर लाए थे, इसे हम यहाँ पर अपॉन में ले आते हैं, ठीक है। यहाँ पर आपके ये अपॉन में आ चुका है, तो क्या हो जाता है आपके गामा एन अपॉन ए की पावर एन यहाँ पर हो जाता है इक्वल टू, यहाँ पर ये आपकी integration zero to infinite e की पावर माइनस ए वाई, वाई की power n minus one d y, ठीक है। उसके बाद आप मैंने आपको एक प्रॉपर्टीज आपको पिछली बीटा फंक्शन में भी आपको बताया था कि अगर आपकी अगर सेम लिमिट होती है तो हम यहाँ पर क्या करते हैं, यहाँ पर एस का जो आपका फंक्शन रहता है उसे हम वाई के रूप में चेंज कर सकते हैं, और जो हमारा वाई का फंक्शन रहता है उसे हम एक्स के फंक्शन में चेंज कर सकते हैं। यानी हमारे जहाँ पर एक्स इक्वल टू वाई होता है, एक तरीके से आप ये भी समझ सकते हैं। तो यहाँ पर हम वाई की जगह क्या रख सकते हैं, एक्स रख सकते हैं, और एक्स की जगह हम क्या रख सकते हैं, यहाँ पर वाई रख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हमें वही करना होगा। यहाँ पर हम क्या करने हैं, वाई की जगह यहाँ पर एक्स रख देते हैं, यहाँ पर भी डी वाई की जगह हम यहाँ पर डी एक्स रख देते हैं, और यहाँ पर भी वाई की जगह हम यहाँ पर एक्स रख देते हैं, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं।
उसके बाद हम इस पूरे को आगे यहाँ पर लिख देते हैं और इससे हम यहाँ पर पीछे लिख देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हमारे क्या हो चुका है, ये हैंस प्रूफ है यहाँ पर हमारा हो चुका है। और ये तो चीज़ हमें प्रॉपर्टीज प्रूफ करनी थी, क्या थी आपकी integration zero to infinite x की power n minus one e की power minus x d x equal to gamma n upon a की पावर एन, जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज़ होती है आपकी। इसे हम मानक समाकलन यानी स्टैंडर्ड इंटीग्रल कहते हैं। तो एक बार आप अच्छी तरह से यहाँ पर इसकी प्रैक्टिस कर लीजिएगा, जो भी हमने आज आपको कराया एक बार आप इसे खुद भी कर लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद हम यहाँ पर नेक्स्ट वीडियो में आपके लिए beta and gamma function में रिलेशन बताने वाले, जो कि हर यूनिवर्सिटी में पूछा ही जाता है, या आपके बार बार रिपीट होता रहता है beta and gamma function में रिलेशन का फॉर्मूला, ठीक है, जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके। तो आप हमारे साथ यहाँ पर नेक्स्ट क्लास में भी बने रहिएगा, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या PLAYLIST में भी जाके विजिट कर सकते हैं। अगर आप इस चैनल पर नए अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, और ये वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके जरूर बताइएगा, और इस सेशन को लाइक करना ना भूलें, ठीक है। तो मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में।